आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
Hello dear student, welcome to you. देखिए भी अपना प्रकथन है, आशुपाती पौधों में पत्तियाँ कभी भी निर्मित नहीं होती है और इसका कारण इन्होंने दिया है पर्णपाती पौधों में सभी पत्तियाँ साथ-साथ गिर जाती है। चलिए उत्तर अपन बात करें तो देखिए पत्तियों के गिरने के आधार पर पादपों को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। सबसे पहले अपन बात करें आशुपाती पादप। ये ऐसे पादप है जिनमें पत्तियाँ तो बनती है किंतु निर्माण के तुरंत बाद गिर जाती है। तो पत्तियों का निर्माण होता है किंतु जल्दी ही निर्माण के तुरंत बाद, निर्माण के तुरंत बाद गिर जाती है। ठीक है, एग्जाम्पल अगर अपन बात करें इसका तो इसका एग्जाम्पल है नागफनी। ठीक है, दूसरा प्रकार अपन बात करें तो ये तो हो गया पहला प्रकार। दूसरा प्रकार अपन बात करें तो वो है नंबर दो, अपन बात करें पर्णपाती पादप। देखिए पर्णपाती पादप क्या है? ऐसे पादप पादप जिनमें पत्तियाँ एक विशेष ऋतु में गिर जाती है। पत्तियाँ एक विशेष मौसम में एक साथ गिर जाती है, एक साथ गिर जाती है, उन्हें हम कहते हैं पर्णपाती। एग्जाम्पल जैसे अपन बात करें तो नीम। नीम में आपने देखा होगा कि पत्तियाँ एक साथ विशेष पतझड़ के मौसम में गिर जाती है। तीसरी होती है भी जिन्हें हम कहते हैं चीर लग्न पर्ण, और इसमें ऐसे पादपों में पत्तियां कभी भी नहीं गिरती है और लंबे समय तक पौधे के साथ लगी रहती है। तो पत्तियां कभी भी नहीं गिरती है, हमेशा पादप के साथ लगी रहती है। एग्जाम्पल अपन बात करें इसका तो पाम, खजूर ऐसे पादप है जिनकी पत्तियां कभी भी गिरती नहीं है। अब देखिए हम बात करें यहां पर, ये नागफनी है, नागफनी जिसमें आशुपाती प्रकार की पर्ण उपस्थित होती है, आशुपाती जो निर्माण के तुरंत बाद गिर जाती है। हम यहां पर एक वृक्ष देख रहे हैं जो कि पर्णपाती प्रकार का है, पर्णपाती प्रकार का है और इसमें पत्तियां एक विशेष मौसम में गिर जाती है। तो आप देख रहे हैं यहां पर पर्ण उपस्थित है, पर्ण उपस्थित है और यहां पर्ण गिर गई है, तो पर्ण अनुपस्थित है यहां पर जो गिर गई है, ठीक है। तो देखिए ये एक विशेष मौसम में गिर जाती है। तो अपन बात करें आशुपाती पौधों में पत्तियां कभी भी निर्मित नहीं होती, ऐसा नहीं है, तो ये प्रकथन सही नहीं है। पर्णपाती पौधों में सभी पत्तियां एक साथ गिर जाती है, यस ये राइट है। तो हम बात करें देखो ऑप्शन प्रकथन और कारण दोनों सही है नहीं, तो ये अपना आंसर नहीं होगा। प्रकथन और कारण दोनों सही है नहीं है, क्योंकि और आगे देखने की जरूरत नहीं है अपने को। प्रकथन सही है नहीं है प्रकथन, किंतु कारण गलत है, ये भी अपना राइट आंसर नहीं है। प्रकथन गलत है, यस गलत है, और कारण सही है, तो अपना राइट आंसर फोर हो जाएगा। Okay student, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।